नमस्कार छात्रों, पिछले वीडियो में हमने राजनीति विज्ञान के परंपरागत दृष्टिकोण का अर्थ और उसकी परिभाषाओं के बारे में अध्ययन किया था। आज की वीडियो में हम परंपरागत राजनीति विज्ञान की विशेषताओं के बारे में अध्ययन करेंगे। परंपरागत राजनीति विज्ञान की जो विशेषताएं वो परिभाषाओं के आधार पर अपन पांच विशेषताएं का वर्णन करेंगे आज। वर्णात्मक पहली, दूसरी संस्थागत और औपचारिक, तीसरी आदर्शात्मक एवं कल्पनात्मक, चौथी मूल्यात्मक और पांचवी है ऐतिहासिक एवं कानूनी। तो पहली है वर्णात्मक। परंपरागत राजनीति विज्ञान प्रधानतः वर्णात्मक है। कैसी है? वर्णात्मक है। इस दृष्टिकोण से लिखी गई कृतियों में मुख्य रूप से विभिन्न राजनीतिक संस्थाओं का वर्णन मात्र किया गया है और थोड़ा बहुत चीज़ों के में समानता और असमानता को प्रकट किया है। इसमें वैज्ञानिक तथा व्यवस्थित अध्ययन का प्राय अभाव पाया जाता है। आधुनिक राजनीति के मौलिक विषय तथा राजनीतिक प्रक्रिया, दबाव समूह, हित समूह, राजनीतिक व्यवस्था आदि को अध्ययन में स्थान नहीं दिया गया था। तो ये केवल वर्णात्मक है परंपरागत दृष्टिकोण, जिसमें जो आधुनिक नैतिक विषय हैं उनके बारे में कोई स्थान नहीं दिया गया। दूसरा है संस्थागत एवं औपचारिक। परंपरागत राजनीति विज्ञान के अध्ययन का केंद्र बिंदु शासकीय संस्थाओं, संविधान इत्यादि ही रहे हैं। संविधान के अनुसार इसमें विभिन्न देशों में प्रचलित शासन के वर्णन, स्वरूप आदि की ही चर्चा मात्र की जाती रही है। यह बताने का प्रयास नहीं हुआ कि संस्थाएं व्यवहार में किस प्रकार से कार्य करती हैं, कौन से तत्व का इन पर प्रभाव पड़ता है। परंपरागत राजनीति विज्ञान के विचारकों यथा जैसे डाइसी, मुनरो, बर्क आदि का अध्ययन प्राय औपचारिक एवं संस्थागत ही रहा है। तीसरी है आदर्शात्मक एवं कल्पनात्मक। परंपरागत राजनीति विज्ञान में आदर्शों एवं दार्शनिक मूल्यों पर अधिक बल दिया जाता रहा है। इस दृष्टिकोण में परम नैतिकता और अच्छाई से ओतप्रोत सिद्धांत प्रचलित रहे हैं। इसलिए जो परंपरागत राजनीति विज्ञान को आचार शास्त्र की संज्ञा दी जा रही है, इस प्रकार के सिद्धांतों का वास्तविक जीवन से कोई महत्व नहीं है। चौथी है मूल्यात्मक। परंपरागत राजनीति विज्ञान में सर्वाधिक बल जिस बात पर दिया जाता है वह है राजनीतिक मूल्य। राजनीतिक मूल्य प्राय नैतिकता से निर्देशित होते हैं। यथार्थ में राजनीति में क्या हो रहा है के बजाय इसका मुख्य सरोकार क्या होना चाहिए से होता है। और पांचवी है ऐतिहासिक एवं कानूनी। इस दृष्टिकोण के अध्ययन की प्रकृति प्राय ऐतिहासिक और कानूनी है।
इसमें शासन के विभिन्न अंगों की शक्ति, संविधान और कानून के अनुसार उनके संबंधों के अध्ययन पर ज़ोर दिया जाता है। देशी विदेशी शासन व्यवस्थाओं का वर्णन केवल ऐतिहासिक एवं कानूनी ढंग से किया जाता है। इन संस्थाओं के विकास तथा कार्यों के आधार पर किसी पूर्व कथन या क्षमता का अभाव पाया जाता था। तो ये थी परंपरागत राजनीति विज्ञान की विशेषताएँ। अब हम राजनीति विज्ञान का जो आधुनिक दृष्टिकोण है उसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो उससे पहले अपन राजनीति विज्ञान के आधुनिक जो दृष्टिकोण उसकी परिभाषाओं का अध्ययन करेंगे। इससे पहले अपन ने क्या है, परंपरागत दृष्टिकोण की जो व्याख्या की है उसके निष्कर्ष रूप में अपन ये कह सकते हैं कि परंपरागत दृष्टिकोण के अंतर्गत राजनीति विज्ञान को प्रथमतः संस्थागत अध्ययन माना गया है, अर्थात राजनीति विज्ञान का अध्ययन राज्य तथा सरकार जैसी संस्थाओं पर केंद्रित था। परंपरागत राजनीति विज्ञान के कुछ परंपरागत सिद्धांतों जैसे राज्य की उत्पत्ति, राज्य के विकास, उसकी प्रकृति, उसके विभिन्न तत्व, सरकार के विभिन्न स्वरूप, राजनीतिक संस्थाओं के विभिन्न अंग, उनके आपसी संबंध इत्यादि के अध्ययन को सम्मिलित किया जाता है। दूसरा, परंपरागत रूप में राजनीति विज्ञान का अध्ययन मनुष्य के केवल राजनीतिक कार्यकलाप तक ही सीमित था, परंतु आधुनिक काल में और विशेष रूप से द्वितीय महायुद्ध के पश्चात राजनीति विज्ञान के अध्ययन के विषय में एक क्रांति हुई, जिसमें व्यवहारवादी आंदोलन या क्रांति, व्यवहारवादी आंदोलन या क्रांति का नाम दिया जाता है। अतः राजनीति विज्ञान एवं का अध्ययन नए दृष्टिकोण से किया जाना एक नया अथवा आधुनिक दृष्टिकोण परंपरागत दृष्टिकोण से बिल्कुल भिन्न है। अब आधुनिक दृष्टिकोण में क्या है? आधुनिक दृष्टिकोण की जो मूल बात है वह राजनीति विज्ञान को एक विशिष्ट गतिविधि, क्रिया, प्रतिक्रिया या अंत्यक्रिया मानता है। आधुनिक दृष्टिकोण क्या मानता है? एक विशिष्ट गतिविधि, क्रिया, प्रतिक्रिया या अंत्यक्रिया मानता है। आधुनिक दृष्टिकोण के अंतर्गत राजनीति विज्ञान के अध्ययन में कुछ नए तत्वों और विविध रूपों को अध्ययन को अधिक महत्व दिया गया। इन नए तत्वों और रूपों में क्या है, जैसे शक्ति, सत्ता, प्रभाव, नियंत्रण, मूल्य आदि प्रमुख है। कुछ विचारकों ने अपनी परिभाषाओं में शक्ति तत्व को केंद्रित ये स्थिति प्रदान की है। आधुनिक राजनीति विज्ञान की इस प्रमुख परिभाषाएँ निम्नलिखित हैं। जैसे पहले हरमन हेलर के शब्दों में राजनीति विज्ञान शक्ति की प्राप्ति, रक्षा एवं वितरण का अध्ययन करने वाला विज्ञान है। इसी प्रकार लासवेल ने क्या कहा है, कि एक अनुभवजन्य अध्ययन के रूप में राजनीति विज्ञान शक्ति के निर्माण तथा साझेदारी का विषय है। और लासवेल ने क्या कहा है कि राजनीति विज्ञान को प्रभाव और प्रभावशालियों का अध्ययन करने वाला विज्ञान कहा जाता है। ऐसे डेविड ईस्टन के अनुसार आधुनिक राजनीति को मूल्य का प्राधिकृत तथा सत्तात्मक वितरण कहा जाता है। यहाँ उपयुक्त परिभाषाओं से यहाँ दो बातों उल्लेखित उल्लेखनीय है। पहली, जैसे कैटलिन, लासवेल, कापलन आदि विचारकों ने, ने राजनीति विज्ञान में शक्ति शब्द का प्रयोग व्यापक अर्थ में किया। उनके अनुसार शक्ति का अर्थ युद्ध, संघर्ष, सैनिक शक्ति नहीं है। कैटलिन ने तो यहाँ तक कहा कि सहयोग भी शक्ति प्राप्त करने का एक रूप हो सकता है। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि इन विचारकों ने शक्ति का प्रयोग व्यापक अर्थ में किया तथा शक्ति शब्द को उस बदनाम धारणा से मुक्त कर दिया जो होब्स तथा मैकियावेली जैसे विचारकों के साथ जुड़ी हुई थी। दूसरी, यह दृष्टिकोण भी केवल एकांगी है कि राजनीति विज्ञान का अध्ययन शक्ति से संबंधित है। शक्ति राजनीति विज्ञान के अध्ययन की विषय वस्तु में से एक हो सकती है, किंतु उसे एकमात्र मानना सही दृष्टिकोण नहीं है। इसी तरह डेविड ईस्टन एवं आमंड जैसे आधुनिक विचारकों के मतानुसार राजनीति विज्ञान राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन है। किसका अध्ययन है? राजनीतिक व्यवस्था का। डेविड ईस्टन के कथन के अनुसार किसी समाज में पारस्परिक क्रियाओं को ऐसी व्यवस्था को जिसमें उस समाज के कल्याणकारी या अधिकारपूर्ण नीतियां निर्धारित होते हैं, राजनीतिक व्यवस्था कहा जाता है। इसी प्रकार लासवेल जैसे विद्वान राजनीतिक विज्ञान मूलतः एक नीति विज्ञान मानते हैं उसको। उसी प्रकार हर्बर्ट साइमन के अनुसार राजनीतिक विज्ञान निर्णय निर्माण का विज्ञान है। अब <coughs> पर वास्तविकता तो यह है कि राजनीति के विद्या राजनीति विज्ञान के अध्ययन में परंपरागत और आधुनिक दोनों दृष्टिकोण एकांगी हैं। इसलिए राजनीति विज्ञान के कुछ प्रमुख विद्वान जैसे पिनोक, डेविड जी स्मिथ आदि ने संतुलित दृष्टिकोण अपनाते हुए परंपरागत और आधुनिक दृष्टिकोणों में समन्वय स्थापित करने का प्रयत्न किया। पिनाक और स्मिथ के शब्दों में पिनाक और स्मिथ के शब्दों में राजनीति विज्ञान किसी भी समाज की उन सभी शक्तियों, संस्थाओं तथा संगठनात्मक व्यवस्था से संबंधित होता है जिन्हें उस समाज में सुव्यवस्था कायम करने तथा उसे बनाए रखने के लिए अपने सदस्यों अन्य सामूहिक कार्यों का संपादन करने तथा उनके मतभेदों का निराकरण करने के लिए सर्वाधिक अंतर्यामी तथा अंतिम सत्ता माना जाता है। वस्तुतः कह सकते हैं कि आधुनिक विद्वान राजनीतिक संस्थाओं की अपेक्षा मानव व्यवहार तथा उन साधनों और प्रक्रियाओं को भी, उन साधनों और प्रक्रियाओं को भी अपने अध्ययन में अधिक महत्व देते हैं, जिसके आधार पर राजनीतिक संस्थाएँ कार्य करती हैं। तो ये था राजनीति विज्ञान का परंपरागत दृष्टिकोण की विशेषताएँ और आधुनिक दृष्टिकोण की अर्थ और उसकी परिभाषाएँ। तो अगले वीडियो में अपन राजनीति विज्ञान का क्षेत्र के बारे में अध्ययन करेंगे। तो आज का टॉपिक अपना यही समाप्त होता है।